आज मैं आपको कहानी सुनाने वाला हूं एक राजा की जिसने कहा था, you should say to them I am a wall between you and the Arab army, if I fall nothing will stop your destruction at their hands. जाकर उनको कहना कि मैं ही वो दीवार हूं जो उनके और अरबी सेना के बीच खड़ी है। अगर मैं गिरा तो अरबियों के हाथों उनकी तबाही को कोई नहीं बचा सकता। आखिर कौन था ये राजा? कौन से देश का ये राजा था? कब कहे थे उसने ये शब्द और क्या हुआ था इनके बाद? ये सब जानने के लिए देखते रहिएगा आज का episode. Hello everyone, welcome to episode 23 of a story a week. मेरा नाम है Akshaya Kapoor. मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था कि पाकिस्तान मूवमेंट उसी दिन से शुरू हो गया था जब मुस्लिमों ने सिंध की सरजमी पर कदम रखा था। जिन्ना ने सिंध को the gateway of Islam in India कहा था। तो आखिर सिंध की कहानी क्या है? कैसे आए मुस्लिम यहां? इस कहानी की शुरुआत मैं करता हूं सम्राट हर्षवर्धन से। सम्राट हर्षवर्धन के बाद सिंध राज्य राय राजवंश के पास था और फिर छच राजवंश के पास। छच राजवंश का सिंध पर राज 632 एडी से 712 एडी तक रहा था। पहले राजा थे छच और दूसरे थे raja dahir, जिनका राज 663 से 712 एडी तक था। इस पूरे छच काल में कहते हैं अरबों ने 15 बार अटैक की कोशिश की थी सिंध पर, जमीन और नेवल अटैक दोनों मिलाकर, और इन 15 में से 14 बार मुंह की खाई थी। इस समय अरबियों की डोर पहले तो Rashidun Caliphate के पास थी। जी हां, वही Rashidun Caliphate जिसने ससैनिड साम्राज्य को हराकर पर्शिया पर कब्जा किया था, जिसके बारे में मैंने अपने इस एपिसोड में बताया है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी है। Rashidun Caliphate के बाद 661 एडी से आती है उमैयद कैलिफेट। उमैयद कैलिफेट के अलग अलग खलीफा थे जिन्हें आप इस टेबल में देख सकते हैं। इस टेबल में छठवें खलीफा खलीफा वालिद के समय हजाज को governor of Iraq and viceroy of the East बनाया गया उमैयद कैलिफेट का। हजाज एक बहुत ही शातिर, आक्रामक और खतरनाक किस्म का गवर्नर था और उसे सिंध जीतना था। खलीफा वालिद सिंध के लिए सेना भेजने के खिलाफ थे क्योंकि पहले ही तेरह बार कैलिफेट हार चुका था सिंध से और काफी पैसा और सेना जायज हो रही थी इन जंगों में। सिंध कैलिफेट से दूर भी था और बीच में एक डेजर्ट भी आता था, इसलिए खलीफा वालिद ज्यादा इंटरेस्टेड भी नहीं थे। लेकिन हजाज ने एक तरकीब निकाली। इस तरकीब को समझाने के लिए पहले मैं आपको थोड़ा सा इतिहास बताता हूं। सिंध के raja dahir ने कन्नौज के बौद्ध राजा के खिलाफ लड़ाई के समय एक अरबी अलाफी की मदद ली थी। अलाफी और उनके 500 सैनिकों को उमैयद कैलिफेट द्वारा निष्कासित किया गया था, या मैं कहूं बाहर निकाल दिया गया था, एग्जाइल किया गया था।
इसके अलावा इस दौरान सेरेंडिब के राजा यानी कि आज के श्रीलंका के राजा ने जहाज भर के गिफ्ट भेजे थे खलीफा के लिए। इस जहाज को सिंधी समुद्री लुटेरों ने देवाल के पास लूट लिया था। देवाल सिंध में एक शहर था जो कि आज के कराची के पास है। हजाज ने खलीफा को कहा कि लूट raja dahir के कहने पर हुई है और raja dahir ने कैलिफेट के भगोड़े अलाफी को भी शरण दी है, इसलिए आक्रमण करने की इजाजत दी जाए। इस पर भी खलीफा सिंध पर आक्रमण के लिए आधे मन से ही तैयार हुए और इजाजत दे दी। हजाज ने बाजिल नाम के जनरल के साथ एक बड़ी सेना भेजी सिंध को जीतने, मगर दाहिर के पुत्र जयसैया ने इस सेना को बुरी तरह शिकस्त दी और बाजिल भी मारा गया। यह हार हजाज के मुंह पर चाटे की तरह थी, क्योंकि खलीफा ने तो पहले उसे मना किया था, मगर हजाज अब और भी आक्रोशित था और उसे बदला लेना था। इस पर हजाज ने सालों से चलता आया वही दाव खेला जो आज भी खेला जाता है। उसने कहा कि यह लड़ाई इस्लाम की है, काफिरों के खिलाफ है, और उसने यह ऐलान कर दिया कि वो इराक सूबे की सारी दौलत लुटा देगा, मगर बाजिल की मौत का बदला जरूर लेगा। इस पर खलीफा को मानना पड़ा और 711 एडी को मोहम्मद इब्न कासिम को भेजा गया 6000 सीरियन घुड़सवार और इराकी व अरबी सैनिकों की टुकड़ी के साथ। कासिम हजाज का जवाई और नेफ्यू भी था। हजाज खुद इराक के एक शहर कूफा में रुका था और लड़ाई की सारी स्ट्रेटेजी दोनों ने मिलकर बनाई थी। सैनिकों का एक कम्युनिकेशन लिंक बनाया गया सिंध और कूफा के बीच, ताकि हजाज और कासिम को एक दूसरे के पत्र समय से मिलते रहे। कासिम सबसे पहले गया सिंध के देवाल शहर को जीतने, जहां बाजिल हारा था। सिंध के नजदीक कैलिफेट का सूबा था मकरान। मकरान से 6000 ऊंट की सेना, कुछ थल सेना और 5 कैटापुल्ट की टुकड़ी भी कासिम की सेना के साथ देवाल में जुड़ गई। 10 दिन तक देवाल लड़ता रहा और फिर अंत में हार गया। हजाज के आदेश पर देवाल के सभी लोगों और पंडितों को मार दिया गया और देवाल के मंदिर को भी तोड़ दिया गया, क्योंकि हजाज ने कहा था कि बदला लेना है बाजिल का। इसके बाद कासिम सेना नैरून और सदूसन शहर बिना लड़े ही जीत जाती है, क्योंकि यहां के बौद्ध मनसबदार एक ब्राह्मण राजा के खिलाफ थे और अपनी सेना भी वो कासिम को दे देते हैं लड़ाई के लिए। जीत का 1/5 पैसा और दास हजाज और खलीफा को भेजे जाते हैं। ये पाकर हजाज और खलीफा और भी सेना भेज देते हैं कासिम को। raja dahir की सेना सिंधु की दूसरी तरफ यानी कि ईस्टर्न तरफ तैयार हो रही थी जंग के लिए। कासिम ने एक मौका बसाया को पैसे और राजगद्दी का वादा करके नावली और अपनी सेना को सिंधु नदी क्रॉस कराई।
यहां भट्टा के ठाकुर और सिंधु के पश्चिम के कुछ जाट कासिम से मिल गए दाहिर के खिलाफ। कासिम की इस विशाल सेना जिसमें सब लोग आके मिल गए थे कि पहली लड़ाई दाहिर के पुत्र जयसैया की सेना से होती है जितौर में, जिसमें कासिम जीत जाता है और जयसैया किसी तरह बच निकलकर भाग जाता है। इसके बाद अरौर में दाहिर और कासिम की सेना आमने सामने होती है और एक विभंसक लड़ाई होती है। अरौर में बता दूं वो जगह है जहां से पंजाबी अरोड़ा आते हैं। लड़ाई में दाहिर के सामने थी कासिम की एक विशाल सेना। दाहिर का वजीर दाहिर से कहता है कि हमें अभी भी न लड़के भागकर किसी भारतीय मित्र राजा के साथ पनाह ले लेनी चाहिए, जिस पर दाहिर कहता है कि जाकर उनको कहना कि मैं ही वो दीवार हूं जो उनके और अरबी सेना के बीच खड़ी है। अगर मैं गिरा तो अरबियों के हाथों उनकी तबाही को कोई नहीं बचा सकता। अब बात करते हैं अरौर के युद्ध की। लड़ाई के समय दाहिर की ओर से लड़ रहे अलाफी का एक सिपह सालार छुप के कासिम की ओर जाता है और दाहिर का जंग का सारा प्लान कासिम को बता देता है। इन सब के बावजूद लड़ाई में दाहिर की सेना इस कदर लड़ती है कि कासिम की सेना हारने पर आ जाती है। कासिम हार देख इतना घबरा जाता है कि पानी मंगवाता है और पी रहा होता है। इस समय वो गद्दार सिपह सालार अलाफी की सेना की एक टुकड़ी लेकर कासिम की तरफ आ जाता है और ये देख दाहिर और अलाफी हैरान रह जाते हैं। कासिम की सेना ये चिल्लाने लगती है कि उसने राजकुमारी को पकड़ लिया है। यह बात सुनकर दाहिर कुछ कंफ्यूज होता है और इसी कंफ्यूजन के बीच एक अग्नि तीर दाहिर के रथ पे आके लगता है और रथ आग पकड़ लेता है और इसके बाद अगला ही तीर दाहिर के शरीर में आके लगता है और राजा गिर जाता है। राजा के गिरते ही सेना घबरा जाती है और कासिम ये जंग जीत जाता है। इधर दाहिर की पत्नी लाडी भाग जाती है, लेकिन कासिम दाहिर की दो राजकुमारियों को पकड़ लेता है, सूर्य देवी और परिमल देवी। chachnama में लिखा है कि राजकुमारियां बेहद ही सुंदर थी। कासिम उन्हें खलीफा के हैरम के लिए खलीफा वालिद को भेज देता है। सिंध का खजाना लूटा जाता है और लोगों को बंदी बनाकर वापस ले जाया जाता है। दोनों राजकुमारियों को जब खलीफा वालिद के कक्ष में प्रस्तुत किया जाता है तो खलीफा खुद उनकी सुंदरता देखकर दंग रह जाता है। राजकुमारियां खलीफा से कहती हैं कि कासिम ने रास्ते में ही उनसे दुष्व्यवहार करा। यह सुन खलीफा क्रोधित हो उठता है और कासिम को मारने के आदेश दे देता है। हुक्म की तामील होती है और कासिम को मार दिया जाता है। इसके बाद राजकुमारियां खलीफा से ये कह देती हैं कि उन्होंने झूठ कहा था क्योंकि उनको अपने पिता का बदला लेना था। यह सुन खलीफा राजकुमारियों को दीवार में चिन्हवाने का आदेश दे देता है और दोनों राजकुमारियों को जिंदा दीवार में चिन्हवाया जाता है।
इधर कुछ सालों बाद दाहिर के पुत्र जयसैया अपनी माता लाडी के साथ सैनिकों को इकट्ठा करता है और चित्तौड़ के राजा बप्पा रावल के साथ अरबों पे जीत हासिल करता है। और इसके बाद फिर अरबी कैलिफेट कभी भी भारत की ओर नहीं देखती। chachnama में लिखा है कि लड़ाई से पहले दाहिर ने अपने लोगों से कहा था, I am going to meet the Arabs in the open battle and fight them as best as I can. If I crush them, my kingdom will then be put on a firm footing. But if I am killed honorably, the event will be recorded in the books of Arabia and India and will be talked by great men. It will be heard by other kings in the world, and it will be said that Raja Dahir of Sindh sacrificed his precious life for the sake of country in fighting with the enemy. यानी कि राजा दाहिर ने कहा था कि मैं अरबियों से लड़ने खुले मैदान में जा रहा हूं और मैं अपनी आखिरी सांस तक उनसे लड़ूंगा। अगर मैं जीत गया तो मेरा राज्य शक्तिशाली हो जाएगा, लेकिन अगर मैं मारा गया तो मेरा नाम अरब और भारत की किताबों में लिखा जाएगा, दुनिया के दूसरे राजाओं तक जाएगा और यह कहा जाएगा कि sindh ka raja dahir ने अपने देश के लिए शत्रुओं से लड़ते हुए अपनी जान दे दी। अब भारत की किताबों में राजा दाहिर की कहानी आई कि नहीं, ये सब तो आप जानते ही हैं, मगर आज भी राजा दाहिर को सिंध में कुछ लोग अपना हीरो मानते हैं और पाकिस्तान देश की पॉलिटिक्स में इनका और कासिम का नाम भी कई बार लिया जाता है। राजा दाहिर का नाम tarek fatah ने भी भारत में किताबों में जोड़ने का आग्रह किया है। मेरा काम था आपको राजा दाहिर की कहानी से रूबरू कराना। जो मैंने ये सब बातें बताई हैं ये सब विकिपीडिया पर लिखी हैं और थोड़ी कहानी मैंने के आर मलकानी जी के ब्लॉग द sindh story से भी ली है, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं। आप वहां उनके सोर्सेज भी पढ़ सकते हैं जिसके बेस पे उन्होंने कहानी लिखी। उन्होंने और भी डिटेल में सिंध की सब बातें बताई है। हाँ, ये मैं बता दूं कि के आर मलकानी जी बीजेपी के लीडर थे, इसलिए मैं आपसे आग्रह करूंगा कि आप उनकी लिखी बातों के सोर्सेज को खुद पढ़ें उनके ब्लॉग पर। इसी बात के साथ मैं आज का एपिसोड खत्म करता हूं। मेरा नाम है Akshaya Kapoor. ध्यान से सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और हाँ, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। Thank you.